नमस्कार, जय जोहार। Chhattisgarh News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं आज की पंद्रह फटाफट बड़ी खबरों को।
सरकारी स्कूल के विद्यार्थी फ्री में कर सकेंगे इंजीनियरिंग और डॉक्टर्स की कोचिंग। छत्तीसगढ़ में स्कूली छात्र छात्राओं के लिए खुशखबरी है। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स की डॉक्टर इंजीनियर बनने की चाहत पूरी होगी। विद्यार्थियों को फ्री में कोचिंग दी जाएगी। प्रशिक्षण संस्थान से राष्ट्रीय प्रवेश परीक्षा, प्री मेडिकल टेस्ट और प्री इंजीनियरिंग की कोचिंग दी जाएगी। कोचिंग के लिए संस्थान का चयन प्रक्रियाधीन है। इसके लिए राज्य सरकार ने 25 सितंबर से इस योजना की शुरुआत करेंगे। शराब की दुकान बनते जा रहे हाईवे पर खुले ढाबे। छत्तीसगढ़ के नवगठित सक्ती जिले में इन दिनों अवैध रूप से शराब की बिक्री चरम सीमा पर है। सकरा सहित आसपास के क्षेत्रों में होटल और ढाबे की आड़ में शराब परोसने का धंधा खूब फल फूल रहा है। शासन के आदेश के बावजूद हाईवे और मुख्य मार्गों में शराब बेचने का अवैध कारोबार चल रहा है। कार्रवाई नहीं होने के कारण अवैध व्यापार से जुड़े हुए लोगों के हौसले बुलंद हैं। छत्तीसगढ़ में महिलाएं चला रही अनोखा बैंक। छत्तीसगढ़ में महिलाएं एक अनोखा बैंक चला रही है, जहां रुपए पैसे या ब्लड नहीं बल्कि बर्तन मिलते हैं। देश में स्वच्छ भारत अभियान के तहत लगभग 1560 ऐसे बर्तन बैंक चल रहे हैं। इन बैंकों से आम लोग विभिन्न आयोजनों, समारोह और पार्टी के लिए बर्तन किराए पर लेते हैं। शहरों में सिंगल यूज प्लास्टिक के प्रतिबंध के बाद इन बैंकों को आम नागरिकों को प्लास्टिक से बने डिस्पोजेबल आइटम जैसे थाली, प्लेट, कटोरी, ग्लास एवं चम्मच आदि के विकल्प के रूप में देखा जा रहा है। छत्तीसगढ़ में फिर बनेगी कांग्रेस की सरकार, बीजेपी कर रही बिना मुद्दे की राजनीति। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव से पहले राजनीतिक दल अपने अपने दावों के साथ मैदान में उतर रहे हैं, लेकिन बात यदि मौजूदा सरकार की हो तो ऐसे कई काम हैं जिन्हें अनदेखा नहीं किया जा सकता है। इसी कड़ी में ईटीवी भारत ने प्रदेश के राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल से खास चर्चा की, जिसमें जयसिंह अग्रवाल ने कांग्रेस शासन में किए गए कार्यों के साथ बीजेपी की परिवर्तन यात्रा पर जमकर निशाना साधा। बीजेपी की परिवर्तन यात्रा जारी, छत्तीसगढ़ में गुंडागर्दी होने पर अब चलेगा बुलडोजर। छत्तीसगढ़ में भाजपा की परिवर्तन यात्रा जारी है। इसी कड़ी में राज्य विधानसभा में पहुंची परिवर्तन यात्रा में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ में जल्द ही परिवर्तन आएगा और कानून का राज होगा। जैसे उत्तर प्रदेश में गुंडागर्दी करने वालों पर मुख्यमंत्री योगी का बुलडोजर चलता है, अब वैसा ही छत्तीसगढ़ में भी होगा। छत्तीसगढ़ के सात जिलों के लिए येलो अलर्ट। छत्तीसगढ़ में मौसम विभाग ने सात जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया। सरगुजा, सूरजपुर, बलरामपुर, कोरबा, मुंगेली, बिलासपुर और गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में भारी बारिश का अनुमान है। शुक्रवार को प्रदेश के कई जिलों में बारिश से तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट दर्ज हुई। रायपुर समेत बालौदा बाजार, महासमुंद और बीजापुर जिले में बारिश का कोटा पूरा हो गया है।
छत्तीसगढ़ में तेजी से बढ़ रहा डेंगू। रायपुर के बाद दुर्ग और बिलासपुर व रायगढ़ समेत छत्तीसगढ़ के कई शहरों में डेंगू तेजी से फैल रहा है। अलर्ट जारी करने के बाद भी स्वास्थ्य विभाग गंभीर नहीं दिख रहा है। हालात यह है कि प्रदेश भर में अब तक 800 से ज्यादा मरीज मिल चुके हैं। डेंगू मलेरिया की रोकथाम के लिए स्वास्थ्य विभाग और नगर निगम हर साल 10 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च करते हैं। इसके बाद भी मच्छरों से निजात नहीं मिल पा रही है। कांग्रेस सरकार के खिलाफ भाजपा का मटका फोड़ प्रदर्शन। भाजपा महिला मोर्चा ने छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार के खिलाफ मटका फोड़ प्रदर्शन किया है। जगदलपुर के जयस्तंभ चौक पर सरकार के खिलाफ जमकर हल्ला बोल किया गया। इस मौके पर मौजूद प्रदेश अध्यक्ष शालिनी राजपूत ने कहा कि सरकार के भ्रष्टाचार का घड़ा बढ़ गया है। महिला मोर्चा समेत प्रदेश की जनता अब इस घड़े को फोड़ना चाह रही है। शालिनी राजपूत ने कहा कि छत्तीसगढ़ में सत्ता संभाल रही कांग्रेस सरकार के पाप का घड़ा अब भर चुका है। अब छत्तीसगढ़ का किसान नहीं रहेगा गरीब, बच की खेती से हो रही मोटी कमाई। मुख्यमंत्री bhupesh baghel की मंशा के अनुरूप वन मंत्री मोहम्मद अकबर के मार्गदर्शन में छत्तीसगढ़ आदिवासी स्थानीय स्वास्थ्य परंपरा एवं औषधि पादप बोर्ड की पहल से संभव हुई है। छत्तीसगढ़ में वर्तमान में 108 एकड़ में प्रायोगिक तौर पर बच की खेती की जा रही है, जिससे प्रति एकड़ अस्सी हजार रुपए से एक लाख रुपए तक आय की प्राप्ति किसानों को होगी। प्रधान मुख्य वन संरक्षक एवं वन बल प्रमुख वी श्रीनिवास राव ने बताया कि बच उत्पादन से धान की अपेक्षा किसानों की आय में कई गुना वृद्धि की संभावना है। मांगों को लेकर छत्तीसगढ़ दिव्यांगजन स्वाभिमान 25 से 27 सितंबर को निकालेंगे पैदल मार्च। छत्तीसगढ़ दिव्यांग सेवा संघ के वास्तविक दिव्यांगजनों के अधिकार संरक्षण के क्षेत्र में काम करता है। संघ के द्वारा विभिन्न मांग पत्रों के माध्यम से शासन प्रशासन को बार बार निवेदन कर चुके हैं, जिस पर उनके द्वारा किसी भी प्रकार का ठोस कदम नहीं उठाया गया, जो कि फर्जी दिव्यांग के संरक्षण का परिचायक है। संघ के द्वारा 10 सूत्रीय मांगों को 20 दिवस के भीतर पूर्ण करने 4 सितंबर 22 को मुख्य सचिव छत्तीसगढ़ शासन रायपुर, पुलिस महानिदेशक छत्तीसगढ़ शासन रायपुर को अल्टीमेटम दिया गया है। छत्तीसगढ़ से नागपुर तक दो सौ सड़सठ किलोमीटर ऑटो सिग्नल सिस्टम। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे जोन हाईटेक तकनीक का इस्तेमाल कर रहा है। ट्रेनों के परिचालन में भी ऑटो सिग्नलिंग सिस्टम लगाए जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ में भिलाई से नागपुर तक दो सौ सड़सठ किलोमीटर लंबे इस सिस्टम से एक ही ट्रैक पर कई ट्रेनें एक साथ दौड़ रही है। इस नई व्यवस्था में स्टेशन यार्ड के एडवांस स्टारर सिग्नल से आगे करीब एक से डेढ़ किलोमीटर पर सिग्नल लगाए गए हैं। सात लाख लोगों के खाते में राहुल गांधी ट्रांसफर करेंगे पैसे। छत्तीसगढ़ पीसीसी चीफ दीपक बैज ने वरिष्ठ कांग्रेस नेता राहुल गांधी के राज्य दौरे और छत्तीसगढ़ ग्रामीण आवास न्याय योजना को लेकर बड़ी जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि राहुल गांधी 25 सितंबर को छत्तीसगढ़ दौरे पर आएंगे। इस दौरान वे छत्तीसगढ़ ग्रामीण आवास न्याय योजना का शुभारंभ करेंगे। साथ ही उन्होंने बीजेपी के बयान पर पलटवार भी किया है।
छत्तीसगढ़ में इस बार परिवर्तन की लहर। छत्तीसगढ़ में बीजेपी की परिवर्तन यात्रा में शामिल होने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया और केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल सिंह रायपुर पहुंचे हैं। यहाँ एयरपोर्ट पर महिलाओं ने दोनों का स्वागत किया। इस दौरान मांडविया ने कहा, देश की आजादी के 75 साल बाद महिलाओं को 33% आरक्षण मिला है। समग्र देश में महिलाओं में खुशी और उत्साह है। वहीं गुर्जर ने कहा, छत्तीसगढ़ में इस बार परिवर्तन की लहर है। लॉन्च हुआ made in India browser Veera. Made in India browser Veera launch हो गया। ये ब्राउजर अभी सिर्फ मोबाइल यूजर्स के लिए लॉन्च किया गया है। आगे चलकर इसे वेब यूजर्स के लिए भी रोल आउट किया जाएगा। कंपनी ने दावा किया है कि ये ब्राउजर हैवी सर्चिंग पर भी क्रैश नहीं होगा और ये अन्य ब्राउजर्स के मुकाबले ज्यादा सेफ है। वीरा की मदद से यूजर्स ट्रैकिंग प्लेटफॉर्म्स और ऑटो प्ले वीडियो को ब्लॉक कर सकते हैं। फुल डिफॉल्टर्स पर कसेगा आरबीआई का शिकंजा। आरबीआई ने विलफुल डिफॉल्टर्स के लिए एक ड्राफ्ट तैयार किया है। इसके तहत किसी खाते के एनपीए होने के छह महीने के अंदर उस पर विलफुल डिफॉल्टर का टैग लग जाएगा। इससे विलफुल डिफॉल्टर या उससे जुड़ी किसी भी संस्थान को नया लोन नहीं मिलेगा। हालांकि इन डिफॉल्टर्स को पक्ष रखने का मौका मिलेगा। इस ड्राफ्ट पर आरबीआई ने स्टेक होल्डर्स से इकतीस अक्टूबर तक सुझाव मांगे हैं।
ये तो थी आज की बड़ी खबरें। डेली खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।